रक्त ध्वज नाटक, लेखक हैं राजेंद्र मोहन भटनागर, class BA second year, paper second. नाटक के कुछ भाग हमने पढ़ लिए हैं। तीन अंकों का नाटक है। पहला अंक चल रहा है, इसका दूसरा सीन है, दूसरा दृश्य है। इसमें सारे के सारे आदिवासी बैठे हैं, दीत्या, सुआन, गणेशा, रुकाशा, और बीच में बैठे हैं गोविंद स्वामी, जो आदिवासियों के मसीहा है। गोविंद स्वामी आदिवासियों को सुधारना चाहते हैं, इनकी कमियों को दूर करना चाहते हैं, इनको ये एहसास कराना चाहते हैं कि आप भी इंसान हो। और इसी क्रम में उनमें आपस में बातचीत होती है, तर्क वितर्क होते हैं। आदिवासी भोले हैं, इनकी शंकाओं का समाधान किया जाता है गोविंद स्वामी के द्वारा। गोविंद स्वामी आदिवासियों के मसीहा, आदिवासियों के भगवान माने जाते हैं। इन्होंने जन जागरूकता से आदिवासियों का भला करने की कोशिश की, उनको बेगार के लिए, बेगार न करने के लिए प्रेरित किया और अत्याचारों से मुक्ति भी दिलाई। और इसी क्रम में संघर्ष भी हुआ। मानगढ़ कांड जैसे जघन्य विभत्स घटना को अंजाम दिया गया, लगभग 1500 भील मारे गए। उसी घटना पे आधारित ये नाटक हम पढ़ रहे हैं। अब से पहले हमने पढ़ा था कि सारे आदिवासी बैठे हैं एक टीले पे और एक आदमी गणेशा और रुकाशा, रुकाशा भजन सुनाता है, राम की कथा सुनाता है और उनमें तर्क वितर्क होता है कि हम ऊंची जाति वाले जो सभ्य सुसंस्कृत लोग कहे जाते हैं, सो कॉल्ड हैं, तथाकथित हैं, उनकी बराबरी कैसे करेंगे? वो लोग हमें मारेंगे, पीटेंगे, हमारे अन्नदाता हैं, हमारे अन्नदाता हैं, हम उनका विरोध नहीं कर सकते। तो सारे के सारे आदिवासी बोलते हैं कि इस समस्या का समाधान गोविंद स्वामी के पास है, जब वो आएंगे यहाँ पे तो हम उनसे ये सारे सवाल करेंगे। उसी क्रम में हम आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि वो आदिवासी क्या सवाल करते हैं। इन भोले भाले आदिवासियों के सवाल देखते हैं। सुआन कहता है, क्या यह सब इसलिए कि हम ऊंची जाति बिरादरी वालों के बराबर आ सके? रुकाशा, इनका मानना है स्वामी जी कि पांचों उंगली एक जैसी नहीं होती। रुकाशा कहता है स्वामी जी से, गोविंद स्वामी से, कि स्वामी जी आदिवासियों का मानना है कि पांचों उंगलियां एक समान नहीं होती, वैसे ही समाज में सभी जातियां, सभी लोग, सभी संप्रदाय बराबर नहीं होते, सभी इंसान ऊंचे नीचे होते हैं। ये आदिवासियों का मानना है। दूसरे वे लोग मालिक हैं, क्या हम कभी मालिक के बराबर आ सकते हैं? जो संभव नहीं, उसके लिए व्यर्थ प्रयत्न क्यों, उससे क्या लाभ?
कुछ देर तक सभा एकदम शांत रहती है, सबकी निगाह परस्पर मिलकर कुछ देर झुक जाती है। देखो तर्क देखो इनके, वे लोग मालिक हैं, क्या हम कभी मालिक के बराबर आ सकते हैं? जो संभव नहीं उसके लिए प्रयास ही क्यों करें? रुकासिया बोलता है कि भैया वो तो मालिक हैं, और क्या हम कभी मालिक के बराबर आ सकते हैं? कितने अच्छे सवाल हैं इनके, भोले वाले आदिवासी हैं। तो जो हो ही नहीं सकता उसके लिए प्रयास ही क्यों करें, उसे लाभ क्या मिलेगा? सब चुप रहते हैं और सबकी गर्दन एकदम झुक जाती है, सबकी निगाहें झुक जाती हैं, आपस में एक दूसरे को देखते हैं। ये देखो रंग संकेत है, यानी इस नाटक को खेला जाएगा तो ऐसा होगा कि सब एक दूसरे की तरफ देखेंगे, फिर उनकी नज़रें झुक जाएगी। नज़रें कब झुकती हैं? जब आप बेबस हो जाते हो। नज़रें कब झुकती हैं? जब बेबस हो जाता है, कोई झूठ हो, कोई लाचारी हो, झूठ होने पे भी नज़रें झुक जाती है और कोई लाचारी होने पे भी नज़रें झुक जाती है। तो यहाँ पे इनकी लाचारी झलक रही है, बेबसी झलक रही है आदिवासियों की। अब क्या करें? अब देखो इसका जवाब क्या देते हैं गोविंद स्वामी, कितना अच्छा जवाब देते हैं। हमें किसी के बराबर नहीं आना, हमारी किसी से होड़ भी नहीं है, हम मनुष्य हैं। मतलब हमें किसी के बराबर नहीं आना है और हम किसी से होड़ भी नहीं कर रहे कि हमें उनके बराबर आना है, हम तो बस मनुष्य हैं। और बात यह है कि हमें मनुष्य बनकर जीने का हक उसी तरह मिला हुआ है जैसे औरों को मिला हुआ है, और कोई किसी का मालिक नहीं है, हम सब अपने मालिक हैं, एकदम पंछी के जैसे। तुम्हें यही सिद्ध करना है। गोविंद स्वामी देखो कितना अच्छे से समझाता है उनको कि हमें किसी के बराबर नहीं आना और हम किसी के मालिक भी नहीं हैं और वो भी हमारे मालिक नहीं हैं, सब अपने अपने मालिक हैं, एकदम पक्षियों पंछियों के जैसे, उड़ने वाले पक्षियों के जैसे, कोई किसी का मालिक नहीं है, आज़ाद है। यही बात है जो बार बार गोविंद स्वामी समझाता है इनको और कहता है कि तुम्हें यही सिद्ध करना है, तुम्हें यही सिद्ध करना है। सुवान बोलता है कैसे सिद्ध करेंगे, यह हमसे कैसे होगा? गोविंद बोलते हैं होना ना होना तुम लोगों के हाथ में नहीं है, आसमान की ओर देखकर, वह तो उसके हाथ में है, लेकिन प्रयास तो कर सकते हैं। होना ना होना अपने हाथ में नहीं है, ये तो उसके हाथ में है, लेकिन उसके लिए प्रयत्न तो कर सकते हैं। प्रयत्न सफल ही हो ये कहना भी संभव नहीं है। प्रयत्न की सफलता प्रयत्न करते समय तक है, इसलिए मैं कहता हूं कि प्रयत्न करो। कितना अच्छा संदेश है। जरूरी नहीं है कि हम सफल हों, लेकिन क्या हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएं?
एक कहानी है ना, दो मेंढक थे जो खेलते खेलते एक मटकी में गिर जाते हैं, दही की मटकी में। एक तो आलसी राम था, सोचता है कि क्या करेंगे यार, अब नहीं बचेंगे, मरना तो है ही, कैसे निकल पाएँगे। एक सोचता है कि नहीं मैं मरूँगा लेकिन प्रयत्न करूँगा, कोशिश करूँगा, अंतिम दम तक कोशिश करूँगा, और वो सारी रात उछलता रहता है, उछलता रहता है, उछलता रहता है, सुबह तक उसमें मक्खन आ जाता है, तो मक्खन पे बैठ के और बाहर निकल जाता है। दूसरा मेंढक तली में बैठ के मर जाता है। ये केवल समझाने की कहानी है, ये कोई सच्चाई नहीं है, लेकिन बात यह है कि अगर प्रयत्न करे इंसान तो सफल होने की संभावना है, अगर प्रयत्न ही नहीं करेगा तो सफल कैसे होगा। तो लेखक बोलता है कि होना ना होना तुम लोगों के हाथ में नहीं है, वो तो उस ईश्वर के हाथ में है, लेकिन प्रयास करना तो हमारे हाथ में है। तन मन से प्रयत्न करो और देखो क्या आंसर है। हालाँकि पाँचों उंगलियाँ एक जैसी नहीं होती, जैसा कि तुमने कहा था कि पाँचों उंगलियाँ कभी बराबर नहीं होती, समाज में ऊंच नीच होती है, लेकिन लेकिन परंतु यह भी उतना ही बड़ा सच है कि पाँचों उंगलियों में एक सा रक्त बह रहा है और उनमें से किसी को काट कर अलग नहीं किया जा सकता और न ही उनमें से कोई किसी का शोषण करता है। सब मिलकर रहती हैं, उनमें छोटे बड़े का भेदभाव नहीं है। माना कि पाँचों उंगलियाँ एक जैसी नहीं है, लेकिन उनमें छोटे बड़े का भेदभाव तो नहीं है। क्या उनको काट कर अलग किया जा सकता है? क्या कोई किसी का शोषण करता है? नहीं करता। तो जो आप कहते हो कि समाज में पाँच उंगलियों जैसे समाज है, बराबर नहीं होता, तो फिर समाज में क्यों शोषण होता है? इंसान इंसान का क्यों शोषण करता है? सारे इंसान बराबर हैं। इसी के खिलाफ हमें लड़ना है, इसी के खिलाफ, इस भावना के खिलाफ कि समाज में ये ऊंच नीच गलत है, सब इंसान, सब मनुष्य बराबर हैं और इंसान को इंसान को जीने का हक उसी तरह मिला हुआ है जैसे दूसरे इंसान को मिला हुआ है, कोई किसी का मालिक नहीं है। इसी भावना का विरोध करना है और गोविंद स्वामी यही भावना आदिवासियों में भरना चाहते हैं। इतने में एक आदिवासी बोलता है, उनमें छोटे बड़े का भेदभाव नहीं है, पर उंगलियाँ क्या बोलती हैं? भोले वाले आदिवासी हैं, अनपढ़ हैं, तो किसी के मन में शंका होती है, छोटा सा कोई भोला सा भोला सा आदिवासी है, तो इसलिए में सब हंस पड़ते हैं। तो गोविंद स्वामी बोलता है, वे नहीं, हम बोलते हैं उनकी ओर से। और किसी एक को पीड़ा हो तो दर्द तो सारे शरीर को होता है ना, तो उंगलियाँ तो नहीं बोलती, लेकिन उंगलियों की तरफ से हम तो बोलते हैं। और देखो कितनी अच्छी बात है, किसी एक को पीड़ा हो, एक उंगली को, तो दर्द तो सारे शरीर को होता है ना। वैसे ही, ठीक वैसे ही समाज में अगर किसी समाज में अगर किसी एक वर्ग, एक जाति, एक समुदाय को परेशानी होती है तो उसका दर्द, उसका दंश, उसका प्रभाव सारे समाज पर होता है। क्या हम लोग ऐसा करते हैं? उस रोज अंजड़ियो दहाड़े, यानी दिन दहाड़े, अंजड़ियो बोलते हैं दिन को, दिन दहाड़े जयसिंह हांदू मंजो की लाड़ी सोमतियों को बेगार से इनकार करने के कारण कितना पीटा गया। तब तुम कैसे सेथलियों की भांति भाग खड़े हुए थे। सेथलियो यानी सियार। जब उस औरत को इसलिए पीटा गया कि वो बेगार नहीं करेगी तो सारे के सारे खरगोश की तरह, सेथलियो यानी खरगोश की तरह भाग गए थे डर के। बेगार लेना क्या उनका जन्मसिद्ध अधिकार है? बेगार किसे कहते हैं? बेगार बोलते हैं मजदूरी लेना और उसका दाम न देना, मेहनत न देना, मजदूरी न देना, यानी फ्री में काम करवाना, मुफ्त में काम करवाना, उसको बोलते हैं बेगार। खुद की इच्छा से करे तो स्वयं सेवा है, लेकिन किसी से मजबूरी से जबरन करवाया जाए तो बेगार है वो। तो कैसे खरगोश के जैसे भाग गए थे और बेचारे को कितना पीटा गया था सोमतिया को। बेगार लेना क्या उनका जन्म सिद्ध अधिकार है? गला घोटू कर प्रणाली तुम लोगों पर सदा नंगी तलवार सी लटकती रहती है। तब कहाँ होते हैं तुम्हारे कामठी यानी तीर और बाण, धनुष और बाण? क्यों सहते हो इन जुल्मों को? मनुष्य मनुष्य बराबर हैं, फिर ये बेगार क्यों? सब आदमी बराबर है तो बेगार क्यों? सुवान बोलता है, हमारे बासों के बासों ऐसा करते आ रहे हैं, हमारे दादा परदादा ऐसा करते आ रहे हैं, पीढ़ियों से ऐसे कर रहे हैं, बेगार दे रहे हैं। द्वितीय बोलता है, हम उससे इनकार कैसे कर सकते हैं, बताओ, हमारे दादा परदादा बेगार देते आ रहे हैं। गणेशा बोलता है, जयसिंह हादू मंजो की लाड़ी सोमतिया ने आपके सामने प्रतिज्ञा ली थी, वे पीटते रहे, लहूलुहान हो गए, लेकिन क्या हुआ, क्या मिला उन्हें? बोलता है गणेशा गोविंद स्वामी से कि उसने आपके सामने प्रतिज्ञा ली थी कि वो कभी बेगार नहीं करेगी, वो लोग मारते रहे, पीटते रहे, वो बेचारी लहूलुहान हो गई, क्या मिला उसको आपके सामने प्रतिज्ञा करने से? क्या मिला? पिटाई मिली, खून मिला, डांट मिली। रुकाशा मौत है ना, मौत मिली। लेकिन गोविंद स्वामी बोलते हैं मौत मिली है, लेकिन एक सही दाना मौत। जीने के लिए कभी न कभी तो मरना ही पड़ता है। मरी है लेकिन मरी नहीं है, वो शहीद हुई है, और जीने के लिए कभी ना कभी तो मरना पड़ता है। सुहान बोलता है लेकिन बेगार तो बंद नहीं हुई, मर गए, पिटाई खा ली, अब वचन लिया था कि कभी बेगार नहीं करेंगे, क्या मिला? मौत मिली। द्वितीय बोलता है वारी ढोल बजाकर सबको इकट्ठा किया, वारी ढोल यानी युद्ध का ढोल, रक्त ध्वज फहराकर फैसला लिया कि उनसे अब इन बेकसूरों की मौत का बदला लेंगे, एक एक की मौत के लिए दस दस मनुष्य मार गिराएँगे। परंतु परंतु गोविंद स्वामी बोलता है मैंने तुम्हें रोक दिया।
तुम रुक भी गए, खाटी घाटी खून खराबे होने से बच गई, उनके भी आंख हो गई। बात महाराला महारावल डूंगरपुर शंभू सिंह तक पहुंच गई। कुछ दिनों तक बेगार के लिए बुलावा भी बंद रहा, परंतु धीरे धीरे तुम लोगों ने उस दुर्घटना को भूलना शुरू किया और बेगार फिर से शुरू हो गई। पर क्यों? क्या तुम लोग इतनी जल्दी जयसिंह, हांदू और मंजो की लाडी सोमतिया की मौत को भूल गए? तुम्हारे हृदय में जरा सी भी पीड़ा नहीं हुई? मेरा आना यहाँ इसलिए हुआ है आज, आज से बेगार बंद। द्वितीय बोलता है, यदि जबरदस्ती हुई तो? सुहान बोलता है, ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। गोविंद स्वामी बोलते हैं, ऐसा तो हर एक ही कर सकता है और करता भी रहा है। ईंट का जवाब पत्थर से नहीं, प्रेम से देंगे। बोलता है, गोविंद स्वामी बताते हैं कि हमारे दो आदमी मारे गए, उन्होंने बेगार न करने की कसम खा ली थी। आप लोग सभी उनका बदला भी लेना चाहते थे, लेकिन मैंने मना कर दिया और घाटी खून खराबे से बच गई, हमारा समाज खून खराबे से बच गया। लेकिन आप लोग उस घटना को फिर से भूल गए और फिर से बेगार देना शुरू कर दिया। मैं इसीलिए दोबारा आया हूँ कि आप लोग बेगार ना दो, बेगार देना गलत बात है। इसके आगे हम कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।